इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Pearldew anti stretch marks cream में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो सेल गिरावट पेप्टाइड्स को धीमा करते हैं और कोलेजन, फाइब्रोनेक्टिन और इलास्टिन के प्राकृतिक उत्पादन को उत्तेजित करते हैं। प्राकृतिक विटामिन ई त्वचा की क्षति को रोकता है और प्राकृतिक त्वचा पुनर्जनन को बढ़ावा देता है, जबकि कोकोआ मक्खन और शिया मक्खन खुजली वाली त्वचा को आवश्यक आवश्यक तेलों की आपूर्ति करके राहत प्रदान करते हैं और त्वचा को अंदर से पोषण और मॉइस्चराइज करते हैं, त्वचा को नरम रखते हैं। ये कायाकल्प क्रीम त्वचा की प्राकृतिक लोच को बढ़ाने में प्रभावी ढंग से काम करती है। ये पैराबेंस से मुक्त है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, त्वचा को मुलायम बनाए रखने और सेलुलर क्षति को कम करने के लिए पोषण, मॉइस्चराइज और पुनर्जीवित करने में मदद करता है। दो, एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल्स के समान ही त्वचा की रक्षा करते हैं। तीन, त्वचा की दृढ़ता और लोच में सुधार करने में प्रभावी, जो खिंचाव के निशान की उपस्थिति को कम करता है। चार, सेलुलर गिरावट को धीमा करने में मदद करता है और कोलेजन और इलास्टिन के प्राकृतिक उत्पादन को बढ़ावा देता है। पाँच, त्वचा में गहराई तक प्रवेश करता है और इसका एक सख्त प्रभाव होता है जो लालिमा को कम करने में मदद करता है। छह, इसमें रोगाणुरोधी, एंटीसेप्टिक और कसैले गुण होते हैं जो त्वचा को विभिन्न संक्रमणों से बचाते हैं। सात, नर्म और चिकनी अनुभव को बढ़ावा देने के लिए त्वचा की बाहरी परतों को पुनर्जीवित करने में मदद करता है। आठ, गर्भावस्था के दौरान नियमित रूप से क्रीम लगाने से खिंचाव के निशान विकसित होने की संभावना कम हो सकती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।